दोस्तों स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel trending ICG पे। तो हम आज की इस वीडियो में देखेंगे Indian Coast Guard Navik की तैयारी के लिए general knowledge and general science का एक Practice Set, जो कि आपकी एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का क्लास। तो आज का पहला क्वेश्चन है, electropositive atoms tends to form, मतलब जो विद्युत धन परमाणु है किसका गठन करता है। तो ये जो प-, विद्युत धन परमाणु है तो उन्होंने धनात्मक आयन व पॉजिटिव आयन्स का गठन करता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। किस देश को क्रिकेट का जन्म स्थान माना जाता है? Option A Australia, option B South Africa, option C India, option D England. तो क्रिकेट का जन्म स्थान किसको माना जाता है ना, इंग्लैंड को क्रिकेट का जन्म स्थान माना जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो आगे बढ़ने से पहले एक बात मैं बता देता हूँ कि आप Trending ICG का जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है उसमें आप ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ जाके ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि मैं प्राय सभी पीडीएफ और, अ, सब कुछ मैं यूट्यूब में प्रोवाइड नहीं कर पाता हूँ, इसलिए मैं इस टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड कर देता हूँ। तो सारे पीडीएफ अपडेट जो भी आएगा सब कुछ मैं प्रोवाइड करूँगा, और किसी का भी कुछ प्रॉब्लम होगा तो उसमें एक कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स पे भी आप पूछ सकते हैं आपका जो भी प्रॉब्लम है। तो जल्दी Description पे लिंक है, जल्दी जाकर ज्वाइन हो जाओ। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हमारे देश का सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? Which is the most ancient language of our country? Option A Hindi, option B Pali, option C Sanskrit, option D Urdu. तो उसका सही आंसर क्या होगा ना, संस्कृत हमारे देश का सबसे प्राचीन भाषा है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। Who among the following is not a recipient of Dhyanchand award 2017? निम्नलिखित में से कौन ध्यानचंद पुरस्कार 2017 का प्राप्तकर्ता नहीं है? जो कि आपकी जो पीवी सिंधु है उन्होंने 2017 में नहीं पाया था, उसके बाद उन्होंने पाया था। तो उसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। और एक बात पता है कि पीवी सिंधु किस साल ध्यानचंद अवार्ड पाया था, उसका आंसर क्या होगा कमेंट में मुझे बताओ। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। इंडियन इकोनॉमिक क्राइसिस नामक पुस्तक का लेखक कौन है? Who is the author of the book named Indian economic crisis? तो उनका ऑथर कौन है ना, डॉक्टर विमल जलन उसका ऑथर है। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। Democracy is a form of government in which rulers are dash by the people. लोकतंत्र शासन का एक ऐसा रूप है जिसमें शासक लोक द्वारा डैश जाता है। तो लोक द्वारा क्या होता है ना, लोक के द्वारा चुना जाता है, उन्होंने जो पीपुल जो है उन्होंने इलेक्टेड करते हैं, जो कि शासन भार जो संभालेगा। तो उसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थित बंदोबस्त कब लागू किया गया है? When was the permanent settlement introduced by the East India Company? तो ईस्ट इंडिया कंपनी का द्वारा कब बंदोबस्त लागू किया गया ना सत्रह सौ तिरानवे, सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी थ्री में लागू किया गया है। तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। जहांगीर किसको साथ विवाहित थे? Jahangir was married to whom? तो जहांगीर मीर हुरसिना, तो उनका नाम था मीर हुरनिसा। तो उसका मैरिड के बाद उनका नाम क्या हुआ ना नूरजहान, उनका नाम नूरजहान हो गया। और जोधाबाई कौन थे ना जोधाबाई अकबर की पत्नी थे, जो कि जहांगीर की माताजी थे। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो आप सब जानते हो कि नहीं, जो मुगल जो राजा शासन किया था हमारे देश में, तो उनका क्रमांक क्या क्या रहे? पहले कौन आया? तो पहले बाबर आई, बाबर के बाद कौन आया ना हुमायूं, जो उनका बेटा हुमायूं। हुमायूं का बेटा कौन है ना अकबर। तो अकबर का बेटा कौन है? जो जहांगीर, आप जो देखते हैं वो जहांगीर है। और जहांगीर का बेटा कौन है? जो शाहजहां, जिन्होंने हमारे दिल्ली की रेड फोर्ट एंड आगरा की ताजमहल बनाए थे। और शाहजहां के बाद कौन आए ना शाहजहां के बाद औरंगजेब आए। तो ये क्रमांक म-, याद कर लीजिए, क्योंकि कोई कभी-कभी एग्जाम में ऐसे सवाल भी आ जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। बासठ पॉइंट एक बटे दो अंश उत्तरी अक्षांश क्या दर्शाता है? तो उत्तरी अक्षांश हमारे क्या दर्शाता है ना उत्तर ध्रुव वृत्त दर्शाते हैं, अथवा आर्कटिक सर्कल जिसको हम बोलते हैं, आर्कटिक सर्कल दर्शाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। What is the duration of cold weather season in India? जो विंटर सीजन है भारत में ठंड का मौसम की अवधि क्या है? तो उसका ठंड का अवधि के कहाँ से कहाँ तक होते हैं ना दिसंबर से लेकर फरवरी तक होते हैं। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो यार वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो क्वेश्चन क्या है ना, how many fundamental duties were given in Indian constitution? भारतीय संविधान में कितना मौलिक कर्तव्य दिया गया है? तो हमारे जो भारतीय संविधान है उनमें बारह मौलिक कर्तव्य, मतलब सॉरी इलेवन मौलिक कर्तव्य दिया गया है। तो उसका राइट आंसर क्या होगा ना ऑप्शन बी उसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर।
एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन थी? The first Indian lady to scale Everest was. तो प्रथम भारतीय महिला कौन थी ना? बचेंद्री पाल थी। ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। Which country is the biggest producer of rubber in the world? विश्व का कौन सा देश सबसे अधिक रबर का उत्पादन करता है? Option A Malaysia, option B Sri Lanka, option C Thailand, option D Brazil. तो सबसे विश्व का सबसे अधिक रबर कहाँ से उत्पादित होता है ना? थाईलैंड पे उत्पादित होता है। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। तो उसका पीडीएफ चाहे तो Description पे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जाकर उस टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाओ। वीडियो अपलोड होने के बाद आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। The rate of change of momentum is called, the rate of change of momentum is called force. संवेग की परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं ना? संवेग की परिवर्तन की दर को हम बल कहते हैं। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। तो चलिए बढ़ते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन की ओर। उससे पहले मैं एक टेस्ट सीरीज के बाद बता देता हूँ कि परीक्षा आपके टेस्ट सीरीज अभी तक नहीं लिया है तो प्लीज़ जाकर टेस्ट सीरीज ले जाओ। तो टेस्ट बुक भी ले सकते हो, लेकिन टेस्ट बुक एक महीने के लिए आपको वन फोर्टी नाइन रुपीज़ लेते हैं, लेकिन परीक्षा आपका तीन महीने के लिए टू नाइन्टी नाइन रुपीज़। लेकिन हमारे जो कोड है ICG50 यूज करोगे तो आपको फ्लैट फिफ्टी परसेंट का ऑफ देखने के लिए मिलेगा, जो कि ओनली वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। तो वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में परीक्षा आप आपको टेस्ट सीरीज दे रहे हैं थ्री मंथ्स के लिए, लेकिन वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में टेस्ट जो टेस्ट बुक है आपको दे रहे हैं वन मंथ के लिए। तो आपकी मर्जी जिससे आप ले सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is not a scalar quantity, sorry not a vector quantity. निम्नलिखित में से कौन सा एक सदिश राशि नहीं है? सदिश राशि नहीं है मतलब क्या है? अदिश राशि है। नॉट ए वेक्टर क्वांटिटी मतलब क्या है? एक स्केलर क्वांटिटी है। तो स्केलर वेक्टर क्वांटिटी क्या होता है ना, जिसका दिशा होता है। लेकिन स्केलर क्वांटिटी क्या है? जिसका दिशा नहीं होता है, दिक नहीं होता है, तो उनको अदिश राशि बोलते हैं। तो ये जो चार ऑप्शन है उनमें से अदिश राशि कौन है? ऑप्शन है work, option B force, option C displacement, option D vector. तो इन सभी का फोर्स, डिस्प्लेसमेंट, वेक्टर उनका कुछ ना कुछ दिशा होता है, लेकिन वर्क का कुछ दिशा नहीं होते। It is a scalar quantity, it is not a vector quantity. तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। तो वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक, लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले क्लास पे। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।